सभी को जय जिनेन्द्र।
जय जैन।
जय बोलिए अनंतानंत सिद्धि परमेष्ठी भगवान की।
जय।
जय बोलिए महावीर भगवान की।
जय।
जय बोलिए आचार्य गुरुवर श्री कुंद कुंद महाराज की।
जय।
जय बोलिए मोक्ष पाहुड ग्रंथ की।
जय।
हम लोग आज दिनांक 14 अप्रैल 2020 है और जैसे कि भारत में आज तक का 21 दिन का लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, अब से कुछ ही समय बाद पता चलेगा कि लॉकडाउन की स्थिति आगे बढ़ाई जा रही है या नहीं। लेकिन ये बढ़ाएं या ना बढ़ाएं, लेकिन हमें अपना स्वाध्याय जारी रखना है। मोक्ष की तरफ बढ़ने का उपक्रम हमें अपना बना के रखना है। और जैसे जैसे आप लोग अभी तक प्राकृत भाषा सीख रहे हैं, आगे भी सीखते रहना है। कौन से नंबर की थी क्लास ये पहले?
बारह।
आज तेरह नंबर की है। तेरह नंबर की क्लास आज आपकी है मोक्ष पाहुड की। आपने बाईस गाथाएं कर ली थी। बाईसवें नंबर की गाथा को रिवाइज करेंगे हम। रिमोट देना, रिमोट। जो कोडिये ड़ जिप्पई सुहडो संगाम एहिम सव्वेहिम सो किम जिप्पई इक्किम ड़रेड़ संगामये सुहडो। जो माने हमने देखा था, जो माने जो होता है, कोडी माने था करोड़, कोड़ा कोड़ी उपसर्पणी अवसर्पणी काल में या अन्य कई जगह पर पढ़ने में आता है। कोड़ी का मतलब होता है करोड़। जो करोड़ों के द्वारा अड़ा माने नहीं, जिप्पई माने जीता जाता है, सुहड़ माने कि योद्धा या सुभट, संगाम एहिम सब्बेहिम यानी कि सभी प्रकार के संग्रामों में, युद्धों में, सो किम जिप्पई इक्किम वह क्या जीता जा सकता है एक रडेर संगामय सोडो, एक नर के द्वारा संग्राम में सुभट, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जो करोड़ों लोगों को एक साथ हरा सकता है, यानी कि करोड़ों लोग मिलके भी उसे नहीं जीत सकते, क्या वह योद्धा मात्र किसी एक के द्वारा हराया जा सकता है? अर्थात कदापि नहीं। तो यहाँ पर मोक्ष की तरफ इशारा कर रहे हैं दूसरे बातों में समझाकर कि जो मोक्ष के प्रति उपक्रम करते हैं तो उनका बल, उनकी शक्ति, उनका तप इतना होता है कि जो करोड़ों लोगों के द्वारा भी नहीं जीता जा सकता, तो वो छोटे से एक व्यक्ति के द्वारा, एक नर के द्वारा कैसे जीता जा सकेगा।
अगली गाथा हम लोग देखते हैं। तेईसवें नंबर की गाथा। आप लोग प्रतिदिन का अभ्यास कर रहे हैं, एक एक दो दो गाथाएं हम यहाँ पर प्रतिदिन आपको बता रहे हैं। ये ग्रंथ जैसे पहले भी बताया है बहुत ही अच्छा रचित है। डॉक्टर कमलचंद जैन सोगाड़ी जी ने इसका संपादन किया है अपभ्रंश साहित्य अकादमी की तरफ से। शकुंतला जैन जी का हम बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं, जिन्होंने बहुत ही सरल शब्दों में इसका शब्दार्थ किया है विभक्तियों के साथ में और भावार्थ किया है। जो प्राकृत के विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत ही उपयोगी, बहुत ही सूक्ष्म रूप में एवं सरल रूप में एक छोटी सी पुस्तक बनाई है। बहुत ही साधुवाद शकुंतला जी को और कमल जी सोगानी जी को उनके इन प्रयासों के लिए। तेईसवें नंबर की गाथा आपके समक्ष। सग्गम तवेड़ सव्वो, सग्गम तवेड़ सव्वो वी पावये तहिम वी झाड़ जोएड़, वी पावये तहिम वी झाड़ जोएड़। जो पावई सो पावई, जो पावई सो पावई, परलोए सासयम सोखम, परलोए सासयम सोखम। एक बार सभी लोग मिलके इसका उच्चारण करेंगे अच्छे से। क्लास बारह ही थी ना, चेक कर ली कल की? हाँ। सग्गम तवेड़ सब्वो, सभी लोग साथ साथ मिलके बोलेंगे जिससे अभ्यास भी हो बोलने का। सग्गम तवेड़ सब्वो वि पावये तहिम वि झाड़ जोएड़, जो पावई सो पावई पर लोए सासयम सोखम। बहुत ही अच्छी गाथा है, बहुत ही सरल इसका अर्थ है। देखते हैं इसका एक एक शब्द का अर्थ। सग्गम क्या होता है? सग्गम माने किस, क्या मूल शब्द है इसका? इसका मूल शब्द है सग। सग से आते आते हिंदी भाषा में बाद में बन गया स्वर्ग। क्या बन गया? स्वर्ग। और इसमें कौन सी विभक्ति वचन लगा है? ये नपुंसक लिंग का शब्द है, द्वितीय विभक्ति एक वचन इसमें लगाया गया है। कर्ता ने कर्म को कमलम की तरह से। दूसरा शब्द है तवेड़। एड़ लग गया तो चाहे पुल्लिंग का शब्द हो चाहे नपुंसक लिंग का हो, सीधे सीधे तृतीया विभक्ति एक वचन हो जाता है देवेड़ की तरह से। तब माने होता है तप। तब माने क्या होता है? तप। और तृतीया विभक्ति एक वचन लग गया तो क्या बन गया? कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा, यानी तप से या तप के द्वारा। उसके बाद तीसरा शब्द है सबवो। सब माने होता है सभी। इसका मूल शब्द क्या है? सब। देवो या नरिंदो की तरह से क्या बन गया? प्रथमा विभक्ति एक वचन। तो क्या बन गया इसका? सभी या सब। सब, सभी, सबको कुछ भी लगा सकते हैं। कर्ता ने कर्म को, तो कर्ता ने सबने लगा सकते हैं इसमें। वी, वी एक प्रकार का पहले भी कई बार आया है, कभी कभी इसका मतलब भी भी ले लिया जाता है। यहां जो इसका मतलब लिया है वो लिया है ही के रूप में। वी माने ही। और अव्यय का मतलब आप लोग जान ही गए हैं कि अव्यय शब्द वो होते हैं जिनमें कोई विभक्ति वचन इत्यादि नहीं लगते हैं, मूल रूप में ही एज it is वो प्रयोग में आ जाता है। पावये, ई ए दी दे। पाव क्रिया का शब्द है, पाव माने होता है पाना, प्राप्त करना, और ए लग गया तो क्या बन गया आपका? तृतीय अन्य पुरुष एक वचन, तीन बटा एक क्रिया के साथ में। तो क्या बन गया? पाया जाता है या प्राप्त करता है, प्राप्त किया जाता है। मूल शब्द है इसका पाव। पाव माने पाना या प्राप्त करना, और ये इधर अन्य पुरुष एक वचन में क्रिया के साथ लग गया तो क्या बन गया? प्राप्त करता है या पाता है, प्राप्त करता है। क्रिया शब्द है, ये ध्यान रखना है ना। क्या है ये? अन्य पुरुष एक वचन। यहां पे क्या है? तृतीया विभक्ति एक वचन है, संज्ञा सर्वनाम में विभक्ति लगती है, क्रिया शब्द में क्या लगता है? अन्य पुरुष और एक वचन। ये आपको बार बार रिपीट करते हैं तो ध्यान रखना है। इस तीन बटा एक का मतलब अलग है, इस तीन बटा एक का मतलब है तृतीया विभक्ति एक वचन। पावय के बाद में है तहिम। हिम किसमें लगता है? तृतीया विभक्ति बहुवचन। देवे हिम की तरह से यहाँ पे तहिम लग गया। यहाँ पर है सप्तमी में भी हिम लगता है, त शब्द में, और तृतीया में हिम लगता है। यहाँ पर क्या है? खाली हिम है, तो हिम किसमें लगता है? सप्तमी विभक्ति बहुवचन में, अपभ्रंश के अंदर। तो मूल शब्द है इसमें त, और यहाँ पे सप्तमी विभक्ति बहुवचन लिया है अपभ्रंश का। अपभ्रंश और प्राकृत मिली जुली है, कहीं कहीं अपभ्रंश बीच बीच में अपभ्रंश व्याकरण से शब्द ले लिए जाते हैं। तो तहिम का मतलब क्या बना? मैं लग जाएगा। ता माने होता है वह, और उन में क्या बन गया इसका अर्थ? उन में। सप्तमी विभक्ति में क्या होता है? मैं पे पर, है ना। अगर ये एक वचन होता तम्मी तो क्या बनता? उसमें। और बहुवचन है तो क्या बन गया? उन सब में, उनमें। वी, फिर से वी आ गया एक बार। वी माने ऊपर भी आया है, अव्यय है। और हमने अभी पहले भी बताया था, कभी वी का मतलब भी ले लिया जाता है, कभी वी का मतलब ही ले लिया जाता है। जब हम वाक्य की हिंदी करते हैं, अपनी भाषा में समझते हैं, तो उस प्रकार से उसका हमें भावार्थ निकालना पड़ता है। तो यहाँ पर ही लिया है और यहाँ पर वी का मतलब भी लिया है। कई शब्दों के पर्यायवाची शब्द के रूप में प्रयोग में आते हैं। झाड़ जोएड़, झाड़ झाड़ जोएड़, यहाँ पर दो शब्द हैं, झाड़ अलग है और जोएड़ अलग है। पहले भी बताया है, जब दो शब्दों की संधि हो जाती है तो जो बाद वाला शब्द होता है उसमें विभक्ति या प्रत्यय इत्यादि लगाते हैं। जो शुरू में शब्द आया है जिसमें दूसरा शब्द जुड़ गया है उसमें जनरली विभक्ति नहीं लगाई जाती, कहीं-कहीं एक्सेप्शन में ऐसा प्रयोग में देखा जाता है, अदरवाइज नहीं लगाई जाती है। जो स्टार्टिंग का शब्द है उसमें कोई भी विभक्ति। झाड़ माने होता है, पहले भी कई बार आया है, झाड़ माने है झा या झाड़ माने होता है ध्यान। क्या होता है? ध्यान लगाना, मेडिटेशन करना। और जो माने होता है योग। झाड़ और इसमें दूसरा शब्द है क्या है? जो अ, अ के साथ में हमने क्या लगाया? एड़ लगाया, तो अ छुप गया और एड़ रह गया। जो माने है योग और झाड़ माने है ध्यान। आगे एड़ लग गया तो एड़ लगते ही आपको पता ही चल गया कौन सी विभक्ति लग गई, तृतीया एक वचन, देवेड़ की तरह से। तो क्या बन गया? ध्यान योग। और तृतीया लग गई तो या तो द्वारा लगा सकते हैं या से लगा सकते हैं, ध्यान योग से। अगली लाइन देखेंगे, जो, जो माने आपको पता ही है, ज से बना है और देवों की तरह से इसमें भी रूप बन जाते हैं, एक बटा एक सर्वनाम शब्द है ये। और इसमें क्या बन गया आगे? जो, इसका अर्थ। उसके बाद है पावई, ऊपर भी आया है पावई, पावई आया है यहाँ पर और यहाँ पर पावई आया है। ये दीदे दोनों का एक ही अर्थ होता है प्रत्यय में, पावई। पावई माने भी क्या होता है? प्राप्त करता है। ए ई ए दी दे, आपने पहले भी याद करे हुए हैं, क्या अर्थ है इसका? प्राप्त करता है। मूल शब्द क्या है इसका? पाव, और उसमें ई प्रत्यय जुड़ गया। कौन सी लगी इसमें? अन्य पुरुष एक वचन। ये भी क्या है? क्रिया शब्द है। फिर से शब्द आया सो। सो माने आपको अच्छी तरह से याद है वह। सो माने वह। इसका मूल शब्द क्या होता है? त। त या स, उससे क्या बन जाता है? सो बन जाता है। वह के जब त के रूप बनते हैं। पावई, फिर से पावई आ गया। पावई का मतलब फिर से वही लेंगे हम, प्राप्त करता है।
तीन बार आ गया, एक बार पावये, फिर पावई, फिर पावई, प्राप्त करता है। क्या बना इसका मूल शब्द? पाव और तीन बटा एक। अगला शब्द है परलोए। ये तो देखते ही आपको पता चल रहा है, परलोए माने परलोक। परलोए, परलोक क्या होता है? जो यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा, जो आपकी अभी मृत्यु के बाद जब पर्याय बदलती है तो उसे क्या बोलते हैं? दूसरी जगह जब आपका जन्म होता है तो उसे परलोक अभिप्राय से बोल देते हैं। पर ए लग गया है तो क्या है इसका मूल शब्द है परलो अ। ए लग गया, ए किसमें लगाते हैं हम? देवे देवमी, सप्तमी विभक्ति एक वचन। परलोक में क्या बना इसका अर्थ? परलोक में। सप्तमी में क्या लगता है? एक वचन में मैं लगता है, और जब एक होता है, और अगर बहुवचन होता है तो बहुत सारे हो जाते हैं, बहुत सारे परलोक में। यहाँ पे क्या है? एक वचन लगा है तो क्या बन गया? परलोक में। सासयम, ये आपके लिए शायद नया शब्द है, इसको अच्छे से याद करना है। सासयम का मतलब होता है सासय से बना शाश्वत। शाश्वत हिंदी में बन गया शाश्वत यानी कि हमेशा, सदैव विद्यमान रहने वाला। सासय क्या शब्द है मूल शब्द? सासय। तो यहां पर भी बिंदी लग गई तो क्या बन गया? कर्ता ने कर्म को, देवम की तरह से। तो क्या बन गया इसका? शाश्वत को, शाश्वत, शाश्वत। शाश्वत का मतलब क्या होता है? जो सदैव रहता है। सोखम, सुख तो आपको याद होगा, बहुत बार बहुत सारी गाथाओं में आया है। सुख से बना, सुख माने सुख, सुख इसका मूल शब्द है सुख। बिंदी लग गई तो कौन सी व्यक्ति लग गई यहां पर भी? दो बटा एक। शाश्वत सुख को। देखिए अब इसका अर्थ देखेंगे पूरी गाथा का। पहले यहां से देखेंगे एक एक शब्द, फिर इसका भावार्थ लिखेंगे। सग्गम माने स्वर्ग, तवेड़ माने तपसे, सव्वो माने सब, वी माने ही, पावय माने प्राप्त करता है, तहिम माने उनमें, वी माने भी, झाड़ जोड़ माने ध्यान योग से, जो माने जो, पावई माने प्राप्त करता है, सो माने वह, पावई माने प्राप्त करता है, परलोय माने परलोक में, सासयम माने शाश्वत, सोखम माने सुख को। स्वर्ग तप से सब ही प्राप्त करता है, उनमें भी ध्यान योग से जो प्राप्त करता है वह प्राप्त करता है परलोक में शाश्वत सुख को। ऐसे पढ़ने से कुछ कुछ मतलब आपको समझ में आ रहा होगा। अब अपन ने क्या करना है, जगह चेंज करनी होती है, वाक्य बन जाता है। जैसे कई बार कोई कविता बनाता है, कोई गीत बनाता है, तो उसमें आगे पीछे शब्द हो जाते हैं। जब आप उसका मतलब समझाते हैं तो उसको एक प्रॉपर व्याकरण की दृष्टि से शब्दों को सही जगह प्लेस कर दिया जाता है। अब इसका अर्थ बनेगा, तप से स्वर्ग तो सब ही प्राप्त कर लेते हैं। तप से क्या होगा कि मिथ्या तप भी हो सकता है। आपने बहुत ध्यान लगाया, बहुत तप किया, अपने शरीर को कष्ट दिया, तो उसके बेस पे स्वर्ग तो सबको मिल ही जाएगा जिसने भी इस मनुष्य भव में आकर तप इत्यादि कर लिया। लेकिन जो ध्यान योग से तप करता है वह परलोक में शाश्वत सुख को प्राप्त करता है। ये इसका अर्थ है। यानी कि जो सही रूप से अरिहंतों द्वारा बताए गए मार्ग पर चलकर जो तप करता है, जो सही सही आचरण सम्यक दर्शन के साथ पे तप करेगा, उसको क्या मिलेगा? आगे चल के जो परलोक मिलने वाला है, या तो उसे सही समय या सही काल है तो मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, तो उसे शाश्वत सुख मिलेगा। शाश्वत यानी हमेशा सुखी रहेगा, बाद में कभी स्वर्ग से लौट के नहीं आना पड़ेगा। क्या बना अर्थ? तप से स्वर्ग सब ही प्राप्त करते हैं। यानी कि जो भी व्यक्ति तप इत्यादि करेगा तो उसे स्वर्ग तो मिल ही जाएगा। सब ही प्राप्त करते हैं, परंतु उनमें भी जो ध्यान योग से प्राप्त करता है, किंतु, अब किंतु के लिए यहाँ पर शब्द नहीं है गाथा में, ये वाक्य पूरा करने के लिए लगाया है किंतु परंतु, तो इसलिए ब्रैकेट में लिखा, उनमें भी जो ध्यान योग से प्राप्त करता है। अब क्या प्राप्त करता है? तो वो भी हिडन है, स्वर्ग। ध्यान योग से स्वर्ग प्राप्त करता है। वाक्य पूरा करने के लिए यहाँ पे लिखा कि स्वर्ग प्राप्त करता है। वह परलोक में भी शाश्वत सुख प्राप्त करता है। परलोक में शाश्वत सुख प्राप्त करता है। अब इसका मतलब आप कई तरीके से निकाल सकते हैं कि आचार्य महाराज क्या कहना चाह रहे हैं कि जिस व्यक्ति ने सही सही आचरण करके सही तरीके से ध्यान किया, अपनी आत्मा का ध्यान, मोक्ष पाहुड ग्रंथ चल रहा है तो उसके सार में ही हमें हर एक प्रत्येक गाथा को समझना है कि मोक्ष के लिए उपक्रम करने के लिए कहीं ना कहीं बात हो रही है। संसार में भटकने के लिए, व्यवहार में या पर द्रव्य में आस्था रखने के लिए सारी बातें नहीं हो रही हैं। स्वद्रव्य का ध्यान लगाओ और पर द्रव्य से हमें दूर जाना है तो उन भावों के साथ में हमें प्रत्येक गाथा को समझना है। तो इसमें ये बता रहे हैं कि जैसे कि आपने पहले भी स्वाध्याय में पढ़ा है कि स्वर्ग तो मिल जाता है, लेकिन देवता तो बन सकते हैं, लेकिन उसमें भी चारों प्रकार के देव बताए हैं, वैमानिक देव, भवनवासी देव, व्यंतर देव, है ना, भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिष और वैमानिक, चार प्रकार के देव बताए हैं। तप इत्यादि करने से आप देवगति का बंद तो कर सकते हैं, लेकिन जो वैमानिक देव हैं वो सम्यक दर्शन के साथ ही हो पाता है। तो वहां पर बताया है कि शाश्वत सुख वहां मिल सकता है अगर सम्यक दर्शन के साथ में, अर्थात ध्यान योग के साथ में उन्होंने, किसी भी योगी ने अगर तप इत्यादि किया है तो उसे हमेशा रहने वाला सुख मिलेगा। और अगर सही काल है, सही समय है, तो उसको क्या मिल जाएगा, मोक्ष की भी प्राप्ति हो सकती है। तो वो हमेशा के लिए उसकी आत्मा सिद्धशिला पर एक ही मुद्रा में विद्यमान हो जाती है और वहां से कभी भी उनको लौट के नहीं आना। तो अनंत सुख की प्राप्ति मोक्ष में उनको मिलती है। इन्हीं भावनाओं के साथ में आचार्य गुरुवर ने हमें इस गाथा को समझाने का प्रयत्न किया है।
आ गया समझ में? जल्दी से अब यहां से इसका अर्थ देखेंगे। सग्गम से बना स्वर्ग, तवेड़ का मतलब है तप से, सब्वो से बना सब, वी से बना ही, पावय से बना प्राप्त करते हैं, तहिम माने बना उनमें, वी से बना भी, झाड़ जोएड़ से बना ध्यान योग से, जो से बना जो, पावई से बना प्राप्त करता है, सो से लगाया वह, पावई से फिर से प्राप्त करता है, परलोए से परलोक में, सासयम माने शाश्वत, सुखम माने सुख। ओके, अब हम अगली गाथा देखते हैं, गाथा नंबर 24। सभी लोग नोट कर लिया इसको अच्छे से, अपने नोट्स सभी को बना के रखने हैं, क्योंकि यही नोट्स आपके आपकी राइटिंग में जहाँ समझाते हैं उसका मतलब आप लिख सकते हैं, अपने शब्दों में जो भी आपको नॉलेज है उसके हिसाब से लिख सकते हैं। तो अपनी कॉपी पे जो भी लोग क्लास कर रहे हैं उनसे यही निवेदन है, नोट्स जरूर बनाएं अपने रजिस्टर पे, कॉपी पे, तो जिससे कि कभी भी बाद में भविष्य में रेफर करना हो तो आप फटाफट से उसको निकाल सकते हैं। फोटो खींच ली इसकी। अब 24 नंबर की गाथा करेंगे। साथ साथ लिखते हैं और पढ़ते चलते हैं। अ सोहड़ जोएड़म, 24 नंबर की। अ ई सोहड़ जोएड़म, अ ई सोहड़ जोएड़म।
शुद्धम हेमम हवेई जह तह य। क्या शब्द है? शुद्धम। आपको ध्यान रखना है, जो गोल वाला शाह होता है वो प्राकृत में नहीं होता, हिंदी में जब हम करते हैं तब वो शुद्ध बन जाता है। हेमम, शुद्धम हेमम हवेई जह तह य, जह तह य। काला ई लद्धिये, काला ई लद्धिये। अप्पा परमप्प ओ हवदी, परमप्प ओ हवदी। अब इसको पढ़ेंगे। अह सोहड़ जो ए, ऐ सोहड़ जो एड़म शुद्धम हेमम हवेई जह तह य। काला ई लद्धिये अप्पा परमप्प ओ हवदी। साथ साथ उच्चारण जरूर करने का प्रयास करना है जो भी लोग क्लास कर रहे हैं, जिससे बोलने का अभ्यास धीरे धीरे आप सबको जरूर हो। इसका आप शब्दार्थ देखेंगे। अई सोहड़ जोएड़म, अई सोहड़ एक ही शब्द है, जो एड़म। इसमें <clears throat> तीन शब्दों की संधि की गई है। पहला शब्द है अई, उसके बाद दूसरा शब्द है सोहड़। दूसरा शब्द क्या है अई के बाद? सोहड़। और तीसरा है तीसरा शब्द क्या है? जो अ, पहले भी आया है जो माने, पिछली किसी गाथा में भी आया था आपका, योग के लिए आया था, जोई, जो ई था वो योगी के लिए। यहां पर जो अ है तो यहां पर इसका अर्थ संयोग लिया है। सोहड़, और तीसरा शब्द है, नीचे लिख दें, अई माने अत्यंत, इसी में लिखते हैं जो अ। कौन कौन सा शब्द है इसमें? अई, सोहड़ और यहां से जो अ। एड़म लग गया, देवेड़म की तरह से तृतीय विभक्ति क्या बन गई? एक वचन। तृतीय विभक्ति एक वचन। क्या अर्थ बना इसका? अई का मतलब होता है अत्यंत, सोहड़ का अर्थ है, अलग अलग देख लेते हैं जिससे कि आपको समझने में आसानी रहेगी। सोहड़ का मतलब है शुद्धिजनक सामग्री। सोहड़ का मतलब जैसे सो कई शब्दों में आगे लग जाता है, सु या सो, यानी कि बहुत ज्यादा सुंदर है, शुद्धि है। सोहड़ का अर्थ ये आपके लिए नया शब्द है, तो यहां पर जो भावार्थ लिया है वो है शुद्धि जनक सामग्री। अभी जब इसका अर्थ करेंगे तब आपको इसका समझ में आएगा। यहां तीसरा शब्द है जो अ। जो का मतलब यहां पर है संयोग, शुद्धिजनक सामग्री के, जो माने संयोग, और साथ में एड़ लग गया तो तृतीय विभक्ति में क्या बन गया? से या द्वारा। अई माने अत्यंत, सोहड़ माने शुद्धिजनक सामग्री के, जो माने संयोग से, एड़ लग गया तो से लगा दिया। ये आपको सोहड़ वाला नया शब्द है वो याद रखना है। जो ई पिछली गाथा में हमने लिया था योगी के लिए, और जो अमाने यहां लिया है संयोग के लिए। अगला शब्द है शुद्धम। ये आपके लिए बहुत आसान है। शुद्ध बन गया शुद्धम से, सीधे सीधे क्या बन गया? शुद्ध। यहां पर एक बटा एक लगाया है नपुंसक की तरह से, तो इसका अर्थ क्या है? शुद्ध।
तीसरा शब्द है आपका हेमम, हेममया। ध्यान है आपको तत्वासूत में आता है, हेम माने स्वर्ण, सोना। हेमम बिंदी लगी हुई है यहाँ पे, तो मूल शब्द क्या है? हेम। हेम माने क्या है? सोना या स्वर्ण, गोल्ड। इसमें भी एक बटा एक लगेगा आपका नपुंसक की तरह से। हवेई, ह वे ई, हवेई आपको पहले बहुत बार आया है। हवेई माने तो सीधे सीधे होता है, होता है। ई ए दीदे लग गया। हव मूल शब्द है क्रिया का, हो भी होता है होने के लिए, और क्या लग गया इसमें? तृतीय अन्य पुरुष एक वचन, होता है या हो जाता है, एक ही बात है। अगला शब्द है जह तह य। जह माने जैसे, तह माने तैसे। ये आपको अव्यय शब्द हैं, ये आपको याद होने चाहिए। जह माने जैसे और वह माने जह तह, तह माने वैसे भी होता है, तैसे भी होता है बोलने में, तह माने वैसे। ये भी अव्यय है, अव्यय शब्दों को आपको पता है, कोई भी विभक्ति वचन इत्यादि नहीं लगाते। यह माने यहां पर लिया है ही के रूप में, ये भी अव्यय है। ये कई सारे शब्द होते हैं, य वी, तो इनका ही भी कुछ भी अलग-अलग अर्थों में हमें वाक्य के हिसाब से लगाना पड़ता है। काला ई, आप लोगों को दिखाई तो दे रहा है ना क्लियर एकदम बोर्ड पे? काला ई, काल प्लस आई, तो ये आई बनता है यहां पर, ये विभक्ति नहीं है। आई से क्या बना यहां पर पहले? काल आई, छोटी की मात्रा है, बाद में विभक्ति लगी है तो बड़ी ई की मात्रा उसमें करी गई है इकारांत में। जैसे हरि का रूप बनाते में हरि कर देते हैं बहुवचन में, तो यहां पे काल का मतलब है काल प्लस आ ई। अब ये ई बन गया तो किस वजह से बन गया? हरि के रूप की तरह से बन गया, प्रथमा विभक्ति बहुवचन, यानी कि काल आदि। आई का मतलब क्या होता है? आदि।
है ना, ये पुल्लिंग का शब्द है। तो पुल्लिंग में हरी छोटी की मात्रा होती है, बहुवचन में क्या बन जाता है? हरी बन जाता है। उस प्रकार से यहाँ पे रूप बनाया है काल आदि। उसके बाद शब्द है लद्धिये, बड़ी की मात्रा और ए। लब्धि माने होता है लब्धि, यानी कि इसका अर्थ क्या बना? काल लब्धि। समय जब आता है उसको बोलते हैं काल लब्धि, अनुकूल समय जब आता है। क्या बन गया इसका मूल शब्द? छोटी की मात्रा होती है लब्धि में मूल शब्द में, बाद में ई और ए जोड़ दिया जाता है। जैसे हमने देव का देवेड़ किया था, तो लब्धि को जब हम तृतीया विभक्ति में बनाएंगे तो बड़ी ई की मात्रा के साथ में ये हम लब्धि ए कर देते हैं। यहाँ पर <clears throat> स्त्रीलिंग का शब्द है और हमने देखा था कि वहाँ पर हम तृतीया से लेकर सप्तमी तक सब में ए ए कर देते हैं जब हम स्त्रीलिंग के रूप बनाते हैं। तो क्या बन गया इसका? तृतीया विभक्ति एक वचन। क्या बना? लब्धि ए, यानी कि लब्धि से। वो हमें अर्थ में देखना पड़ता है कि विभक्ति तीसरी है कि सप्तमी तक कई सारे में सब में ए लगाया जाता है, लब्धि से। उसके बाद अगला शब्द है अप्पा। अप्पा आप जानते ही हैं, बहुत बार आता है आत्मा के लिए। अप्पा का मतलब आत्मा। मूल शब्द क्या है इसका? अप। यहां पर भी देवा की तरह से रूप बन जाता है। अप के अलग रूप होते हैं, बिल्कुल पूरा की पूरा चार्ट आपको जो आपने गद्य पद्य सौरभ पढ़ा है तो उसमें कराया गया है। परमप्प ओ, परमप्प ओ, परमप्पो का मतलब आपने देखा है परमात्मा। एक आत्मा होती है और एक परमात्मा होती है। परमप्प अ, मूल शब्द है इसका परमप्प अ। परमप्पा भी लिख देते हैं कई बार, यहां पर अलग तरीके से बनाया है, बहुत सारे रूप बन जाते हैं। तो अ के लिए इन्होंने बोला इसको स्वार्थिक प्रत्यय लगाया है परमप्प के आगे। मात्रा पूरी करने के लिए कई बार स्वार्थिक प्रत्यय छंद इत्यादि में लगाया जाता है।
इसका अर्थ बन गया परमात्मा। मूल शब्द है यहाँ पे परमप अ, परमप, और अ यहाँ पे जो प्रयोग किया है उसके लिए बताया कि ये स्वार्थिक प्रत्यय है। स्वार्थिक प्रत्यय का कोई विशेष अर्थ नहीं होता, छंद मात्रा इत्यादि की पूर्ति के लिए पादपूरक के रूप में इनको प्रयोग किया जाता है। अ क्या है यहाँ पर, जो अ लगाया है स्वार्थिक प्रत्यय है, तो उसके आगे इन्होंने मात्रा ओ की लगाई है। उसके बाद आखिरी शब्द है इस गाथा का हवदी। हवदी माने होता है, होता है। हव माने कभी ई लग गया, कभी दी लग गया, ये पहले भी देखा है, चार प्रकार से लगते हैं, ई ए दी दे, आप कुछ भी लगा सकते हैं। हव माने हो जाता है या होता है, अन्य पुरुष एक वचन, हो जाता है। देखिए इस गाथा का अर्थ देखेंगे अब हम सब लोग मिलके। अई सोहड़ जोएड़म, अई माने बोलिए सब लोग मिलके एक साथ, अई माने क्या होता है? अत्यंत। सोहड़ माने शुद्धिजनक सामग्री के, ये नया शब्द है, आपको ध्यान रखना है इस गाथा के लिए भाव में। जो एड़म, जो माने संयोग से, अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री के संयोग से, संयोग मतलब वो सारी शुद्धि सामग्री एक साथ इकट्ठी हो जाने से। शुद्धम यानी कि शुद्ध, हेम माने सुवर्ण यानी सोना, हवई माने हो जाता है, जह माने जैसे, तह माने वैसे, यह माने ही, काल आई काल आदि, लब्धि ए यानी लब्धि से, अप्पा माने आत्मा, परमप्प ओ माने परमात्मा, हवदी माने हो जाता है। कितनी बढ़िया बात करी है। अगर आपको मिट्टी से सोना बनाना हो या पत्थर में से स्वर्ण निकालना हो <clears throat> या बहुत सारी गंदगी कीचड़ जहाँ से भी सोना इत्यादि खान से निकाला जाता है, तो सोना ऐसे ही नहीं बन जाएगा। उसके लिए बहुत सारी सामग्री जो शुद्ध हैं, जो उसके लिए अनुकूल हैं, एक साथ एक ही स्थान पर होनी चाहिए, तभी वो चीज़ सोना बनेगी। <clears throat> ज़मीन के अंदर कह लीजिए, खान में कह लीजिए, या बाहर निकालने की प्रक्रिया कर लीजिए, अपने आप से कोई भी चीज़ नहीं बनती। इसी प्रकार से बोलते हैं हजारों लाखों सालों में जाके हीरा बनता है, जो विशिष्ट धातु बनती हैं, रत्न बनते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो एक साथ एक समय पर एक स्थान पर जिनका संयोग होता है, उसी प्रकार से यहाँ कह रहे हैं कि अगर मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री एक साथ एक समय प्रकट होंगी, तो ऐसा कैसे होगा? काल लब्धि यहाँ पर उन्होंने स्पेशल लिया, यानी कि यदि जैसे वर्तमान काल की अपेक्षा से अवसर्पणी काल की अपेक्षा से देखा जाए तो क्या होना चाहिए? चतुर्थ काल यदि है और योगी सम्यक दर्शन के साथ में अपने धीरे धीरे जो गुण स्थान है उसमें प्रविष्ट होता होता तेरहवें चौदहवें गुण स्थान में जब पहुंचता है तो सारा की सारा शुद्धिजनक सामग्री का संयोग, यानी कि उसकी उत्कृष्ट ध्यान की अवस्था, उसकी जो योग केवली अवस्था है वहां पर वो पहुंच जाता है, तभी वो आत्मा जो उस जीव के अंदर है वो परमात्मा बन जाती है। अदरवाइज प्रयास तो बहुत सारे लोग कर सकते हैं, लेकिन यदि काल ठीक न हो तो प्रयास होने के बाद में भी वो जरूरी नहीं है कि वो आत्मा परमात्मा यानी कि अरिहंत अवस्था को प्राप्त कर पाए। तो सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। अब धीरे धीरे ये मोक्ष की तरफ ले जाने की बात यहाँ पर कर रहे हैं कि जैसे कि सोना बनता है कि सारी की सारी शुद्धिजनक सामग्री एक साथ एक समय पर प्रकट होती है तभी सोना बनता है, उसी प्रकार से आप लोग प्रयास करते रहें और बाकी की सामग्री भी जो आपके कंट्रोल में नहीं है वो अगर वहाँ पर आ जाएगी तो आपकी आत्मा भी परमात्मा बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसका हम अर्थ करेंगे, जैसे अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री के संयोग से अत्यंत, भाई चतुर्थ काल भी हो और आपका जन्म भी ऐसे क्षेत्र में हुआ होना चाहिए जहां से मोक्ष का उपक्रम किया जा सकता हो, मनुष्य भव भी मिलना चाहिए और आपको आगे चल के मुनि महाराज भी बनना पड़ेगा तभी आपको मोक्ष हो पाएगा। विदेह क्षेत्र इत्यादि में वहाँ काल की संरचना नहीं है तो वहाँ पर आप कभी भी मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। जैसे अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री के संयोग से पूरा नहीं आ रहा यहाँ पर जब पढ़ाते हैं तो, अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री के संयोग से,
मैं कर दूंगा लेकिन फिर ना ये फ़ोटो वोटो ज़्यादा
तो उससे क्या होगा, मैं तो ध्यान ही नहीं दिया। सामग्री के संयोग से सुवर्ण शुद्ध हो जाता है। वैसे ही काल आदि लब्धि के संयोग से, काल आदि लब्धि से, काल आदि लब्धि के संयोग से ये भाव पूरा करने के लिए दोबारा लिखा है, आत्मा परमात्मा हो जाता है। आ ही नहीं रहा, यहां तक आना चाहिए।
फिर छोटा हो जाएगा टेक्स्ट।
अई सोहड़ जोएड़म, जैसे अत्यंत शुद्धिजनक सामग्री, शुद्ध यहां से शुद्ध ले लिया कि संयोग से शुद्ध हो जाता है। हेम माने सुवर्ण, हवेई माने हो जाता है, जह तह यह, जैसे यहां से ले लिया, तह माने वैसे, यह माने ही, काल आई काल आदि लब्धि, अप्पा माने आत्मा, परमप्पो हवदी परमात्मा हो जाता है। तो ये गाथा का आपका अर्थ हो गया है। बाकी की गाथाएं अब हम कल करेंगे। सभी को जय जिनेंद्र और जय बोलिए भगवान महावीर स्वामी की जय। जय बोलिए अनंतानंद सिद्ध परमेष्ठी भगवान की जय।